हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आपने सफ़र तो किया ही होगा और सफ़र करते वक्त आपने कभी ना कभी एलिवेटर का यूज ज़रूर किया होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ वो कंपनी एलिवेटर बनाने वाली है। और आप यहाँ पे देखेंगे कि कंपनी के पास 6000 प्लस प्रोजेक्ट हैं, 30 प्लस ऑर्डर डेली एग्जीक्यूट होते हैं, 1500 प्लस कस्टमर हैं और वीड सेट रेंज है कंपनी के पास। इनके जो प्रोडक्ट हैं उसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि जो लिफ्ट एक तरह से कह सकते हैं, लिफ्ट ही कहेंगे। लिफ्ट में जो यूज होने वाले चीज़ होते हैं, जो यूज होने वाला पदार्थ है, वो सभी चीज़ें ये कंपनी बनाती है और उसको जो है कि सेल करती है। Elevator cabin, auto door system, cop L O L O P जिसमें कि आप फ्लोर के लिए बटन को यूज करते हैं, उसी के साथ जो है कि मशीन्स जिससे कि एलिवेटर ऊपर नीचे होता है, जो लिफ्ट होती है, और मैनुअल डोर भी ये कंपनी बनाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो। उसी के साथ कंट्रोल पैनल भी बनाती है और ऑटो डोर सिस्टम भी बनाती है। जैसे कि आप लिफ्ट जब नीचे आई और अपने आप खुल जाती है तो उसे ही हम कहते हैं ऑटो डोर सिस्टम। यहाँ पे आपने इसके प्रोडक्ट को देख लिया और इसका जो काम है काफ़ी ज़्यादा उम्दा तरीके का है, तो आप इसे ट्रैक कर सकते हो। अगर आ, आपको लगता है कि नहीं ये कंपनी काफ़ी ज़बरदस्त होगी आने वाले समय में, तो आप इसे ज़रूर ट्रैक करना। यहाँ पे आप देखेंगे कि elevator cabin, stainless steel cabin, mild steel cabin और प्रीमियम केबिन भी ये कंपनी बनाती है। और ऑटो डोर सिस्टम में A do to P N L और उसी के साथ डिजाइनर सीट भी बनाती है। यहाँ पे आप देख सकते हो इनका ये प्रोडक्ट है। ये तो मैंने दिखा दिया। अब हम चलते हैं कंपनी के कुछ बेसिक चीज़ों पे, जैसे कि इसके फंडामेंटल को ट्रैक करेंगे। कंपनी काफ़ी छोटी है, दो सौ चौरानवे करोड़ का मार्केट कैप है, दो सौ इक्यासी के प्राइस पे ट्रेड कर रही है, 326 का हाई है, 172 का लो है। ये बावन वीक का हाई और लो होता है, इक्यावन का पी है और इंडस्ट्री का पी थर्टी फोर है। पी और पेग रेशियो जो दोनों के हिसाब से स्टॉक अभी महंगे प्रीमियम वैल्यूएशन पे चल रहा है। 29 का आर ओ सी है, आर ओ ई भी 29 का है, यानी R O E R O C के हिसाब से कोई शिकायत नहीं है, ज़बरदस्त है। डेट जो है कि कंपनी पे कर सकती है, मैनेजेबल है और फेस वैल्यू 10 है। कंपनी आपको डिविडेंड भी पे करती है पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट और इंट्रिंसिक वैल्यू आप देख पाओगे एक सौ अस्सी रुपये, बुक वैल्यू तीस रुपये है। दोस्तों वीडियो में बने रहिए, मैं बहुत ही खास चीज़ें बताने वाला हूँ इस कंपनी के बारे में जो कि आपको निर्णय लेने में मदद करेगा।
दोस्तों, इस कंपनी के बारे में प्रसिद्ध है कि trust like Tata, management like L N T और रिटर्न लाइक इन्फोसिस, ऐसा एक कंपनी करने वाली है। तो आपको क्या लगता है इस स्टॉक के बारे में? दोस्तों, अगर हम इसके रेवेन्यू ब्रेकअप की बात कर लें तो एलिवेटर डिवीजन से कंपनी को 74% का रेवेन्यू, स्टील पॉलिशिंग से कंपनी को 26% का रेवेन्यू और डोमेस्टिक से न यानी घरेलू घरेलू मार्केट से निन्यानवे परसेंट और एक्सपोर्ट से वन परसेंट का कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर पाती है। दोस्तों मैं बता रहा हूँ कि कंपनी नया मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी लगा रही है सूरत में और ये जनवरी 24 में ही कंप्लीट हो गया, आपको ये पता होना चाहिए। एक बार इसका जो एवरेज पी है वो देखते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे एवरेज पी 34 का शो हो रहा है, यानी आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए इस स्टॉक के लिए। आपको अगर पी थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाए फिर आप निवेश करें तो काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न बन सकता है। Forty two percent C G R के हिसाब से स्टॉक ने रिटर्न बना के दिया है अपने निवेशकों को। और साथ ही में अगर हम इसके पीयर में देखें तो थर्मेक्स वगैरह दिखा रहा है, लेकिन ये कंपनियाँ इसमें काम नहीं करती। प्रॉज इंडस्ट्रीज तो आप तो जानते ही हैं, बिल्कुल ही अलग काम करती है। ये कंपनी चूँकि बहुत छोटी है तो आपको एक बड़ा रिटर्न बना के दे सकती है। क्वार्टरली रिजल्ट को हम ट्रेस करेंगे। यहाँ पे अगर सेल्स की बात करें तो दिसंबर 20 में 6.55 सीआर का सेल्स कंपनी कर पा रही थी। अभी दिसंबर 23 में 14.62 सीआर का कंपनी सेल्स कर पा रही है। नेट प्रॉफिट की बात कर लें तो 0.59 से बढ़ के 1.20 हुआ है। बहुत ज़्यादा इजाफा तो नहीं हुआ नेट प्रॉफिट में, लेकिन कंपनी ये शो कर रही है कि इसमें कंसिस्टेंटली ग्रोथ हो रहा है। अगर हम ईयरली पीएनएल की बात कर लें तो मार्च 16 से आपको दिखेगा कि कंपनी मार्च 16 में 3 करोड़ की सेल्स कर पा रही थी, अभी टीटीएम में हम देख पाएंगे 60 करोड़ की सेल्स कर पा रही है। और कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है उसमें काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है। 4% से 5% से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 17% हो गया है और नेट प्रॉफिट 0.04 से बढ़ के 5.67 हो गया है, जो कि बहुत बड़ा उछाल माना जाएगा इस स्टॉक के नेट प्रॉफिट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में। अब हम बैलेंस शीट को देखेंगे। बैलेंस शीट में ये देखेंगे कि भाई कंपनी के ऊपर कर्ज कितना है, कंपनी के पास रिजर्व कितना है। तो अगर हम रिजर्व की बात कर लें तो कंपनी के पास 21.85 सीआर का रिजर्व है और बोरोइंग 19 करोड़ की है, यानी कंपनी जब चाहे बोरोइंग पे कर सकती है। 21 करोड़ का कंपनी के पास जो है कि फिक्स्ड एसेट भी है और कंपनी जो है कि अपना बिजनेस भी बढ़ाने का काम कर रही है, यहाँ पे आप देख सकते हो। दोस्तों अब हम सीधे चलेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, एक बार कैश फ्लो को देख लेते हैं। हाँ, थोड़ा सा पॉजिटिव कैश फ्लो है, लेकिन अब हम चलेंगे हाँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। वहाँ पे आपको दिखाएंगे कि भाई कंपनी के शेयर होल्डर में कौन-कौन लोग शामिल हैं।
अब हम आ गए हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पे। यहाँ पे आप देखेंगे कि 73% का स्टेक है अभी प्रमोटर का, 26% का स्टेक है जो छोटे मोटे निवेशक हैं उनका। दोस्तों अभी हम इसके पब्लिक शेयर होल्डिंग पे देखेंगे कि क्या कोई बड़ा निवेशक भी है। तो जी हाँ दोस्तों, कुछ बड़े निवेशक भी इसमें शामिल है 1.49% स्टेक के साथ। अरहम वेल्थ और क्लियरिंग मेंबर भी 1.49% स्टेक के साथ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि aaron industry एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है आपके लिए। ये कंपनी बहुत जल्दी मेन बोर्ड पे अभी लिस्ट हुई है, आपको पता होना चाहिए। और आ, मैं आपको बता दूं कि जिस प्रकार का इस स्टॉक का बिजनेस है, इस कंपनी का बिजनेस है, ये आने वाले समय में जब भारत, आपको लगता है कि भारत 2047 तक एक विकसित भारत बनेगा, एक संपूर्ण इंडिया का सपना देख रहा है, तो ऐसे में ये जो कंपनियां हैं जो इस तरह के एलिवेटर बनाती हैं, इनका प्रयोग और जगहों पे होने वाला है। आप यहाँ पे देख पाओगे, मैंने रेवेन्यू दिखा दिया आपको, सेगमेंट वाइज रेवेन्यू भी दिखा दिया, और जो ऑडिटर हैं यहाँ पे चेंज हुए हैं, तो ऑडिटर से हमें बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होना चाहिए। हाँ, कंपनी अच्छी है, आपको इसका बिजनेस मॉडल सिंपल तरीके से समझ में आ रहा है कि नहीं। जैसे एफएमसीजी का कंपनी हमें समझ में आती है कि भाई एफएमसीजी की कंपनी अपना प्रोडक्ट बेचेगी खाने पीने वाला, तो उससे उसको रेवेन्यू जनरेट होगा। इस कंपनी का क्या है कि ये एलिवेटर बनाती है भाई, एलिवेटर के प्रोडक्ट बनाती है, ये सेल्स होगा तो इससे इस कंपनी को रेवेन्यू जनरेट होगा। आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में एलिवेटर का यूज बढ़ने वाला है कि नहीं बढ़ने वाला है? बस आप एक सिंपल थिंकिंग से इस बात को देखना, आपको ज़्यादा बहुत बड़े दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। और आपको एक मौका ढूंढना है कि भाई हमें इस कंपनी में किस प्राइस पे एंट्री लेना है। किसी भी स्टॉक को खरीदने के लिए ज़रूरी होता है उसमें मुनाफा कमाने के लिए कि आप उसमें किस प्राइस पे एंट्री ले रहे ले रहे हैं। ये नहीं कि आप स्टॉक बहुत हाई पे चल रहा हो और आप उसे खरीद के बैठ गए हैं, या फिर वो स्टॉक अभी महंगे वैल्यूएशन पे हो, आप खरीद के बैठ गए हैं और आपको 3-4 साल इंतज़ार करना पड़ा, तो आप उस स्टॉक से उब जाएंगे और उसे बेच डालेंगे। आप अपने बिजनेस को देख लिया तो उसे आप ट्रैक करते रहिए कि भाई हमें इस बिजनेस में एंट्री लेनी है, लेकिन हमें जो है कि इसमें थोड़ा सा वैल्यूएशन हल्का हो, या फिर वैल्यूएशन जो पी वगैरह है ये कुछ ना समझ में आए तो कम से कम पी और इंडस्ट्री पी की तुलना करके आप इसमें एंट्री ले सकते हो, चाहे किसी भी स्टॉक में एंट्री ले सकते हो। aaron industries लिमिटेड को मैं फाइव में से फोर स्टार दूंगा, क्योंकि अभी बिजनेस बहुत ज़्यादा ग्रोइंग नहीं है, ये भी इंटरनेशनल मार्केट में थोड़ा सा पैच दिख रहा है। इंटरनेशनल मार्केट में वन परसेंट का रेवेन्यू जनरेट कर पाती है, तो आगे आने वाले समय में कंपनी कर सकती है। और फोर बाई फाइव का रेटिंग इस कंपनी को मैं दूँ।